So good morning everyone welcome back to my channel मैं हूं आपके अपनी Shivangi Thawait और आज मैं आप लोगों के पास फिर से लेकर के आई Makeup Tutorial जो कि मैंने यहाँ पास Wedding Guest Makeup लुक किया हुआ है। एंड स्टेप बाय स्टेप है तो आप लोग आराम से इसे सीख सकते हो एंड अच्छे से आप लोग इस तरीके का मेकअप कर सकते हो। तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा अगर वीडियो पसंद आए तो। एंड अब हम लोग चलते हैं हमारे वीडियो की तरफ। एंड मैंने कुछ इस तरीके का ना फ्लोरल प्रिंट का एक ड्रेस पहना हुआ है जो कि वेडिंग में काफी ज्यादा अच्छा लगता है आप लोगों के लिए। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। एंड सबसे पहले मैंने यहाँ पर यूज किया हुआ है मॉइस्चराइजर जो कि है निविया का। एंड काफी ज्यादा लाइट वेट है, बहुत ही सॉफ्ट लगेगा आप लोगों का फेस। एंड मेकअप में ना सबसे पहला जो स्टेप होता है वो होता है हमारा मॉइस्चराइजर का। तो आप लोग मॉइस्चराइजर लगाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। एंड कुछ इस तरीके से डैप डैप करके मैंने लगाया एंड अच्छी तरीके से अपने फिंगर टिप पर ना इसे ऑल ओवर अपने फेस पर स्प्रेड कर लिया ताकि ना अच्छे से एक फ्लॉलेस बेस तैयार हो जाए हमारा मेकअप के लिए। एंड uh, देख सकते हो आप लोग कुछ इस तरीके से मैंने किया हुआ है, पूरा ऑल ओवर फेस में मैंने इसे लगा लिया है। एंड इसके बाद मैं अप्लाई करूंगी कलर बार का प्राइमर जो कि आप लोगों के फेस को प्रोटेक्ट करेगा एंड साथ ही साथ आप लोगों के पोर्स को ना मिनिमाइज कर देगा। एंड आप लोग देख सकते हो इस तरीके से मैंने फिंगर टिप पर लिया थोड़ा थोड़ा अमाउंट में एंड उसे अच्छी तरीके से ना अपने फिंगर टिप से ही अपने ऑल ओवर फेस में इसे स्प्रेड कर रही हूँ ताकि ऐसे ही स्प्रेड करना है, एकदम डैप डैप करके स्प्रेड करना है ताकि ये जो प्राइमर है ना वो हमारे फेस में एब्जॉर्ब भी हो जाए हल्का सा, जिससे हमारे फेस को प्रोटेक्शन मिले मेकअप से। ओके, प्राइमर हम लोग इसी के लिए ही लगाते हैं। आप लोग चाहे तो एलोवेरा जेल भी यूज कर सकते हो, वो भी आप लोगों का एज ए प्राइमर काम करेगा। एंड uh, देख सकते हो आप लोग कुछ इस तरीके से मैंने फोरहेड पर भी अप्लाई कर लिया है ताकि फ्लॉलेस बेस बने। एंड इसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ लैक्मे नाइन टू फाइव का फाउंडेशन जो कि हाई कवरेज फाउंडेशन है एंड साथ ही साथ इसमें प्राइमर भी मिला हुआ है तो आप लोगों को डबल प्रोटेक्शन मिल जाएगा। एंड बहुत ही ज्यादा हाई कवरेज है जिसे आप लोगों को बस थोड़ा सा ही अप्लाई करना है एंड ऑल ओवर जो आप लोगों के फेस में ना ये अच्छी तरीके से हो जाएगा। एंड मैं हल्का हल्का नेक पे भी लगा लूंगी बाद में। एंड uh, देख सकते हो कुछ इस तरीके से मैंने फाउंडेशन लगाया। एंड यहाँ पर मैं थोड़ा सा वीडियो ना फास्ट कर दे रही हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ आए कि मैंने यहाँ पर कौन सा प्रोसेस किया हुआ है। एंड डैप डैप मोशन में ही मैंने इसे अप्लाई किया हुआ है ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से। तो आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से मैंने ऑल ओवर फेस पर इसे अप्लाई किया हुआ है। एंड फोरहेड पर भी अच्छे तरीके से आप लोगों को अप्लाई करना है ताकि आप लोगों का एक फ्लॉलेस सा बेस तैयार हो जाए। एंड इसके बाद मैं आपस ले रही हूँ कंसीलर। कंसीलर लगाना हम लोगों के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट होता है, एन वाई बे का है ये पहले तो। कंसीलर इसलिए लगाना इंपॉर्टेंट होता है ताकि हमारा जो बेस है ना वो काफी ज्यादा अच्छा बने एंड साथ ही साथ जो हमारे पिगमेंटेशन होते हैं, डार्क स्पॉट्स होते हैं, डार्क सर्कल होते हैं, वो भी ना अच्छी तरीके से हाइड हो जाए। तो अच्छी तरीके से मैं यहाँ पर कंसीलर लगा लूंगी, चीन एरिया पर भी लगा लूंगी ताकि कंटोरिंग करने में अच्छा से आसानी हो मुझे। एंड uh, देख सकते हो आप लोग कुछ इस तरीके से मैंने ब्यूटी ब्लेंडर से इसे भी ब्लेंड किया हुआ है।
एंड अगर बाहर का कोई सा भी नॉइज आए ना तो प्लीज़ I am sorry क्योंकि आ, मैं यहाँ पास रूम में बैठ करके बना रही हूँ तो थोड़ा सा तो आ ही जाएगा। एंड कुछ इस तरीके से ना आप लोगों को कर लेना है पूरा ब्लेंड अपने फोरहेड पर भी। एंड मैं यहाँ पास लूज पाउडर लूँगी एंड लूज पाउडर लेकर के मैं यहाँ पास क्रीज बना लूँगी अपने जॉ लाइन के पास में, ताकि जो हम लोग कंटोर करेंगे ना कॉन्टोर करेंगे ओके वो अच्छी तरीके से फ्लॉलेस दिखे एंड हमारा जो फेस है वो स्लिम दिखे। एंड मैं अच्छी तरीके से नीचे में भी लगा लूँगी अपने डार्क सर्कल एरिया पर भी एंड साथ ही साथ मैं सेकेंड साइड में भी लगा लूँगी। एंड इससे क्या होगा, हमारा जो कंसीलर होगा वो अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा। एंड सेट होने के बाद में ना हम लोगों को इसे फाइव मिनट तक बेक करना रहता है ताकि हमारा जो बेस है ना वो एकदम फ्लॉलेस बने एंड साथ ही साथ जो कंसीलर है वो अच्छी तरीके से दिखे भी नहीं। एंड बहुत ही अच्छा सा लुक आता है अगर हम लोग बेकिंग करेंगे तो एकदम फ्लॉलेस सा लुक आता है। फिर अच्छी तरीके से मैं इसे ब्रश से हटा दूँगी। ताकि ब्रश से जब हम लोग इसे साफ़ करेंगे ना तो एकदम सा फ्लॉलेसली ये साफ़ भी हो जाएगा एंड बहुत ही ज़्यादा स्मूथ दिखेगा हमारा फेस। एंड कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसे अप्लाई करके अच्छी तरीके से ब्रश कर लिया है एंड पूरा पाउडर जो है ना उसे अच्छी तरीके से फेस में भी स्प्रेड कर लिया है ताकि हमारा जो फाउंडेशन है वो भी सेट हो जाए एंड फोरहेड पर भी अच्छी तरीके से मैंने इसे सेट कर लिया है एंड कुछ नेक पर भी इसे आप लोग अच्छी तरीके से लगा लीजिए। उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ eye shadow and eye shadow से मैं अपना आईब्रो फिल करूँगी ताकि आईब्रो फिल करेंगे ना हम लोग तो अच्छे तरीके से लुक आए एकदम नेचुरल सा एंड एकदम कैची टाइप का हमारा आईब्रो लगना चाहिए, नेचुरल लगना चाहिए पहली बात तो एकदम फेक नहीं लगना चाहिए। आ, बिल्कुल भी ज़्यादा प्रोडक्ट यूज नहीं करना है। एंड फिर उसके बाद में ना आप लोगों को कम कर लेना है एंड कम जब आप लोग कर लोगे ना तो इससे आप लोगों का अच्छा सा बेस तैयार होगा। एंड उसके बाद मैं अपने कट क्रीज के लिए ना सॉरी आईज मेकअप के लिए सबसे पहले क्रीज लाइन पर अप्लाई करूँगी एक ट्रांजिशन कलर जिसे मैंने लिया हुआ है ऑरेंज टाइप का कलर एंड अच्छी तरीके से डैप डैप करके ना आगे मतलब पीछे से लेकर के आगे तक अच्छी तरीके से ब्लेंड करूँगी। एंड नॉर्मल सा लुक है एकदम सिंपल सा, आप लोग कोई भी आप लोग कोई भी हो आप लोग इसे ट्राई कर सकते हो। एंड कुछ इस तरीके से मैं नीचे पर भी अपने अप्लाई करूँगी, वाटर लाइन पर भी मैं इसे अप्लाई करूँगी ताकि जो हमारा लुक है ना वो काफी ज्यादा अच्छा है। एंड नीचे सेकंड साइड में भी सेम प्रोसेस रहेगा हमारा। आप लोग फ्लफी ब्रश भी यूज कर सकते हो या तो आप लोग ना अपने फिंगर टिप से भी सप्लाई कर सकते हो। उसके बाद मैं ना हल्का सा नेवी कलर लूँगी, नेवी ब्लू कलर, एंड उसे मैं अच्छी तरीके से अपने सामने वाले एरिया पर आईलिड्स पर अच्छे तरीके से अप्लाई करूँगी। इससे क्या होगा, एक स्मोकी टाइप सा लुक आएगा, बट उतना ज्यादा स्मोकी आईज नहीं है तो कोई बात नहीं है, बाकी हाँ अच्छा लगेगा ये वाला लुक करने से। एंड अच्छी तरीके से मैं इसे ब्रश से ही ब्लेंड कर लूँगी। एंड उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ हल्का सा ग्लिटर। ग्लिटर लगाने के लिए इसलिए जरूरी है ताकि आप लोगों का आईज जो है ना फ्लॉलेस तो दिखेगा ही दिखेगा, बट उसके बाद जो लुक आएगा ना वो काफी ज्यादा अच्छा आता है। तो ग्लिटर मैं यहाँ पर ली हूँ सिल्वर कलर का। एंड uh, उसके बाद मैं यहाँ पर अप्लाई करूँगी अपना आईलाइनर जो है मेरा एन वाई बे का। एंड काफी ज्यादा स्टे करता है, बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग है एंड साथ ही साथ वाटर प्रूफ है और अंडर हंड्रेड रुपीज़ में आप लोगों को मिल जाएगा अंडर डील में ओके एंड बाकी आप लोग कहीं पास लोगे ना तो ये हंड्रेड रुपीज़ या वन फिफ्टी रुपीज़ में ही आप लोगों को मिलेगा। बाकी सबसे अच्छा यही है आज तक के जितने भी आईलाइनर है मेरे पास तो मैं इसे ही काफ़ी ज़्यादा यूज़ करती हूँ एंड मैं हाईली रिकमेंड भी करूँगी। इसके बाद मैं आपस अप्लाई कर रही हूँ कीज ब्यूटी का मस्कारा जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा वॉल्यूम देता है हमारे आई को। एंड साथ ही साथ ना मैं इसे अपने लोअर आई पर भी अप्लाई करूँगी, जिससे क्या होगा ना, ऊपर के आई होते हैं और नीचे के आई होते हैं ना, वो बराबर लगेंगे एंड बहुत ही अच्छा सा बार्बी डॉल वाला लुक आप लोगों का क्रिएट हो जाएगा। एंड देख सकते हो आप लोग, कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पर अपना मस्कारा भी अप्लाई कर लिया है। मस्कारा अप्लाई करना इज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट because हम लोग जब तक अपने फेक आई को नहीं लगाएँगे ना तो अच्छा नहीं लगता, इसलिए हम लोग मस्कारा ही लगा लें। उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ एन वाई बे का ब्लश जो कि है sunkissed red velvet blush and अच्छे तरीके से मैं अपने ना चिक एरिया पर इसे अप्लाई कर लूँगी। एंड सेकेंड साइड में भी सेम अप्लाई कर लूँगी। एंड उसके बाद वाला जो प्रोसेस है ना, वो आप लोग देखिएगा। कुछ इस तरीके से नोज़ पर भी आप लोगों को अप्लाई करना है एंड चिन पर भी आप लोगों को अप्लाई कर लेना है एकदम नेचुरल सा लुक करके लिए। एंड लुक आप लोग नेचुरली करो तो ज़्यादा अच्छा रहता है। इसके बाद मैं यहाँ पास ले रही हूँ मेबलिन का। क्या बोलते हैं इसको? हाईलाइटर ओके क्योंकि इतने सारे प्रोडक्ट है ना, कुछ का नाम भी मैं एकदम अचानक से माइंड से चले जाता है रिकॉर्डिंग करते टाइम में। एंड अच्छी तरीके से मैं चिक बोन पर भी नोज़ टिप पर चीन पर एंड अच्छे तरीके से अपर लिप्स के ऊपर भी अप्लाई करूँगी। एंड थोड़ा थोड़ा ना मैं अपने आईज के कॉर्नर पर भी अप्लाई करूँगी ताकि एकदम सा नेचुरल सा लुक मिले एंड ग्लॉसी सा लुक मिले। एंड उसके बाद मैं यहाँ पर अप्लाई कर रही हूँ एक चौको ब्राउन कलर का लिपस्टिक जो कि आप लोग कोई सा भी लिपस्टिक अप्लाई कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आप लोग इसी को अप्लाई करो। बिकॉज़ ये सदाबहार मेकअप लुक है, आप लोग कभी भी इसे पार्टी में भी कर सकते हो, किसी भी कॉलेज फ़ंक्शन में कर सकते हो, स्कूल फ़ंक्शन में भी कर सकते हो। And wedding guest makeup look है, पहली बात ये तो तो वेडिंग में भी आप लोग इसे कर सकते हो। एंड यहाँ से हो जाएगा हमारा पूरा मेकअप तैयार। मैं यहाँ पास बाल खुले कर लूँगी एंड देख सकते हो मेरा हेयर पूरा उलझा हुआ है बट मैं कोशिश करूँगी कि अच्छी तरीके से लुक आ जाए। एंड ये आ गया हमारा लुक। होप आप लोगों को पसंद आया होगा ये वाला मेकअप लुक। एंड अगर आप लोगों को पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा चैनल को। एंड साथ साथ वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा, कमेंट भी कर दीजिएगा एंड बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।